हेलो फ्रेंड्स आप सबों का स्वागत है एक पर फिर से आपके अपने चैनल पर दोस्तों मैंने पिछली वीडियो में आपको भारत के परमुख पठारों के बारे में बताया था और वह सब सारे इंपोर्टेंट पठारते हैं वहां से कोस्चन बनने की पूरी संभावना तो मैंने इसको विष्टित रूप से आप लोगों को बताया था तो जो चैनल में नया है वह पेचली वीडियो को जाकर देख सकते हैं क्योंकि वहां पर बहुत सारे पठारों के बारे में अच्छे जानकारिया दी गई है जो कि एक्जाम के द्रिश्टिकों से महत्तवपूर् यह जू बनाया हुए में वह ही है हमारा दक्कन पठार या दक्कन प्लेटूट यह आपनों देख सब्सक्राइब किटना बड़ा एरिया में यहाँ फैला हुआ है दोस्तों दक्कन पठार का जो निर्मा sworn हुआ है वह अश्को 3 यह देखते हैं की जो आखरती है वहां तिरभुजाकार है तो यह इंपोर्टेंट है आप लोग के लिए हो सकता है कोश्चिन पूछ लाजाया कि दक्कन पठार क्या तो आप लोग इसको उत्तर करेंगे तिरभुजाकार क्रेटी इसकी जो ओसत उंचाहिए वहां है तुम सर मेटरं और रहा है उसत सोझाई है वहां काई सिए नजीक कारम नदिया नों सर्गे में अब फूरी घाटиком बहुतीवी भंगलेवे घ्मट सा जाती है यहांइciğim कि चाने ङुदुछा है और पूर्वे की ओरत्स थूटका मैं इसका नदिया इसके बाद में देखते हैं इसका निर्मान कठोर आगने चट्टानों से हुआ है तो इस जो पठार है उसका निर्मान कैसे हुआ है तो कठोर आगने चट्टानों से हुआ है और यह जो कठोर आगने चट्टान है वह बहुत समय पहले बहुत समय पहले जालमुखी उद्गार पत्तान से जो निकला हुआ था उसी के जमने से गठोर आगने चठानों का निर्मान गया और फिर इसी आगने चठान बहुत समय तक इसमें अपरदन लगातार होता गया होता गया तो तो फिर ये जो अगने चटान है वो परदर परद अपरदित होते हुए होते हुए इस पर काली मिट्टी का लेप चड़ गया यानि कि पूरे तरीके से यहां काली मिट्टी इस पठार पर फैला हुआ है और ये अगने चटान जो है बेशाल चटान परदर चटान इस परकार क मों देख रहें और नीचे में उससे है थोड़ सा है सथपूड़ा पनॐन रेनी तो इन दोनों के दच्छिन में है हमारा दक्कल का पठा यानि की उत्री सिमा म vista आने ब्रोटे हमारा है निलग्री पहाड़ी तो शाहिके बीच में है पूर रिचामाल राजमाल हिल्स तो एह हमारा होता है पुरवी घाट सल्गहला कि बीच में और साहिक पस्चिं कि विचक रिटाओं करते हैं तुइंए हमारा पस्चिय में और उपर में यह हमारा है भारत का विशालता हम प्राइद विप्या पठार जिसको में लगाते हैं दक्कन पठार तो इसका फैलाव विश्थार को आप लोग ने यहां पर समझ लिया उसकी विश्थाता थी उसको भी आपने देख लिया अब हम इसका और आप लूए जो है किस परकार से बटवार किया गया है वर्गरन किस परकार किया गया है ताकि हमें पढ़ने में आसा नहीं होगे तो यहां पर च्प्धार को जानने के लिए अब इसका हम जो है वत्वार देखते हैं यानि किस परकास को विवाजन किया गया इस चीज को यहां पर देखते हैं दक्कन-पथार का विवाजन या इसका बटवारा तिन तरह से किया गया है जिसे हमें पढ़ने में और आपको समझने में भी आसानी होगी तो इसमें आप लोग देख रहा Temps पर यह navy और दे कर रिखन तो इसमें जो है यह दक्कन पठार इसी को हम लोगते हैं काल्य मिट्टी का पठार या इसे को हम लोगते हैं महराष्ट का पठार या दककन ट्रेप तो इसका इतने सारे नाम है पहले नमबर का उत्रि दककन पठार महराष्ट पठार काली मिर्दा का पठार या तो फिर इसी को हम लोग एक महत्वपूर्ण और इंपोर्टेट जो कि यह फेमस नाम है वहा है दककन ट्रेप तो इसी को कह जाता है दूसरे नबर पर जो है यह हमारा पूरी दक्कन पठार तो इसे में आपको देखने मिल जाएगा चोड़नागपूर का पठार दंडकारन या वस्तर का पठार और बखलकन का पठार इसी हमारे दामोदर और महानदी वाले इलाका वाले जो पठार उसी में मिलेगा व है तो इस को हम लोग थे कनते तुन दिकन वाथर को लोग आते हैं महाराष्ट्र है वह पठार हुए पर एक म३ रसी के को एक हैं हम लूग ने काली मिट्टी का पठार है ऑपर इस एक और फेमर सबसे हैं ज्यादा नाम है हुआ है दक्कन है को ट्रेपो कि यह आपको ध्यान रखना है और इसमें हम पढ़ेंगे पुरुदिकन पठार में पाले नमबर पर है छोटा नागपूर पठार चोटा नागपूर पठार और दूसरे नमबर पर हम लोग दिखेंगे बस्तर दंडकारिन पठार पठार और इसमें हम देखेंगे करनाटक मैसूर पठार और साथ साथ को हम दिखेंगे इसमें आंद्र तेलंगाना पठार तो यहां से भी कोस्टेंज लगातर पूछे जाते हैं तो इसी कारण से हम लोग इसको एक एक करके सारे जो पठार है इन तीनों में से उनको अभी देखेंगे और जानेंगे तो दोस्तों अगर आपनों को वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कमेंट और शेयर जरूर करें क्योंकि इस परकार के वीडियो आप वो कोस्टेंज में मांक्स जरूर दिलाएगे तेंक्यों दोस्तों